नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel gardening is my passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, आज मैं गुलाब के बारे में बताऊँगा। आप लोग सब कोई गुलाब घर में लगाते हैं या तो गमले में लगाते हैं या ज़मीन में लगाते हैं। हमारे यहाँ ज़मीन में गुलाब है और एक एक पौधे में आपको अगर सैकड़ों फूल लेने हैं तो चार टिप्स मैं बताऊँगा आपको। जितने भी रोग है, कीड़े हैं, इसको अटैक को कंट्रोल करने के लिए या फिर फंगस का कंट्रोल करने के लिए ये चार चीज़ें अगर आप कंट्रोल कर लेंगे तो आपको गुलाब में भरमार होगी, फूलों की भरमार होगी। यही सारे नर्सरी वाले, स्पेसिफिक जो नर्सरी वाले हैं वही आपको दिखाते हैं कौन सा ये लोग यूज करते हैं। और ज़्यादातर यूट्यूबर आपको बताते नहीं कि ये टेक्निक क्या है, कैसे ये फंगिसाइड मीटीसाइड यूज करते हैं, ये स्पेशल टेक्निक से यूज करते हैं। पहले मैं दिखा देता हूँ, अगर आपके पास ज़्यादा कुछ नहीं है तो एक जो इंसेक्टिसाइड और एकारिसाइड ये मिक्सचर है, ये देखिए ये थीटा है, ये थीटा आप ले लीजिए। ये थ्रिप्स, स्केल्स, माइट्स, ये जो ज़्यादातर जो गुलाब में अटैक होते हैं ये इसका कंट्रोल कर देते हैं। इसका आप एक एम एल पर लीटर लेके अगर आप स्प्रे कर देंगे, 10-10 दिन में एक बार स्प्रे कर देंगे तो इसमें कोई भी थ्रिप्स का, माइट्स का, स्केल्स का अटैक नहीं आता है। ये आपका बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको कैसे यूज़ करना वो भी मैं बताता हूँ। पहले दिखा देता हूँ कैसे लेना है, इसका डोज क्या है। डोज है एक लीटर पानी में आपको लेना है एक एम एल, यानी कि ड्रॉप्स के हिसाब से देखें, बूंद के हिसाब से देखें तो इसमें आता है 20 बूंद आपको लेना है एक लीटर पानी में। देने के बाद पूरे पौधे में आपको स्नान कराना है, स्प्रे करना है। और ये करना है आपको शाम के वक्त, दिन के वक्त मत करिए। दिन के वक्त करेंगे तो क्या होगा, जितने भी हमारे बेनिफिशियल इंसेक्ट्स है, तितलियाँ है, ये मधुमक्खियाँ है, ये मर सकती है। तो आपको दिन के टाइम नहीं करना है, रात का टाइम, शाम को टाइम करना है। अब इसके देखिए स्प्रे कर देते हैं पूरे पत्ते के ऊपर और नीचे, चारों तरफ होने चाहिए, क्योंकि नीचे की तरफ बहुत सारे लार्वी होते हैं इंसेक्ट्स के, तो इसलिए आपको कंट्रोल करना जरूरी है ऊपर और नीचे। ये हो गया पहला चीज़। अब आप मैं दिखाता हूँ इसके बदले ये अगर नहीं है थीटा आपके पास तो और, और क्या क्या चीज़ लेना है, क्या क्या कंट्रोल करना है। पहली बात यह कि आपको जो है मीटीसाइड माइट्स को भी कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। कुछ पीजीआर भी मैं दिखाऊंगा, फंगिसाइड भी दिखाऊंगा। अगर आपके पास थीटा नहीं है तो आप एटीएम ले सकते हैं, ये हमारे मार्केट में आता है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा काम करता है। ये भी आप एक एम एल पर लीटर दे सकते हैं। एक चीज़ मैं दिखाता हूँ आपको, इंट्रीपिड। इंटरपिड ये आपका एकारिसाइड है। जितने भी तरह का माइट्स है, ये रेड माइट्स है, येलो माइट्स है, ग्रीन माइट्स है, सारे माइट्स को कंट्रोल कर देगा ये इंटरप्रिड। एक एम एल पर लीटर लेकर स्प्रे करें, या फिर आप हिमा हमला ले सकता है 550, ये एक एम एल पर लीटर दे के आप स्प्रे कर सकते हैं। दस दस दिन के गैप में कोई भी एक, ज़्यादातर आपको लेना है थीटा या फिर काका। और अगर आपके पास यहाँ पर पीजीआर यूज़ करना है तो आप इसमें बहुत बहुत ज़्यादा फूल चाहिए तो सुपर सोनाटा आप यूज करिए। दो एम एल पर लीटर आप सुपर सोनाटा यूज अगर कर लेंगे इसमें पूरे पौधे में, तब आपका बहुत बहुत सारी कलियाँ आएगी, बहुत बहुत ज़्यादा फूल आएंगे। ये तो रह गया आपका पीजीआर के यूज, इंसेक्टिसाइड के यूज और ये एकारिसाइड के यूज।
अब मैं दिखाता हूँ आपको फंगिसाइड का प्रयोग कैसे करना है, कौन-कौन से फंगिसाइड करना है, उसका प्रयोग कैसे है। पहला जो फंगिसाइड मैं दिखाता हूँ वो है रिडोमिल गोल्ड। ये सिस्टमिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड के मिक्सचर है। ज़्यादातर लोग बताते नहीं है कि इसका टेक्निक क्या है, कैसे फंगिसाइड यूज करें। ये मैं दिखाता हूँ आपको रिडोमिल गोल्ड। ये सिस्टमिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड के मिक्सचर है। ये अगर आप एक ग्राम पर लीटर या दो ग्राम पर लीटर लेके अगर आप स्प्रे कर देंगे पौधे में तो आपका हर तरह का फंगस का कंट्रोल हो जाएगा। फंगिसाइड के बारे में दो तीन बातें हैं कि आपको अगर दो तीन तरह के फंगिसाइड यूज करें तो वो बहुत अच्छा होता है, और वो भी आप रिपीटेडली नहीं करके आप ऑल्टरनेटिवली यूज करें। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दो ग्राम पर लीटर लेके अगर आपको फंगिसाइड स्प्रे करना है, उसका बाद अगर नहीं है तो आपके पास साफ ले सकते हैं। ये भी सिस्टमिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड के मिक्सचर है, ये भी आप ले सकते हैं। और ये आप दो ग्राम पर लीटर लेके स्प्रे कर देंगे, दस दस दिन गैप में आप अगर आप यूज़ कर देंगे तब आपका कोई भी फंगस का अटैक नहीं होगा। अगर आप इस हफ्ते रिडोमिल गोल्ड कर रहे हैं तो दस दिन बाद आप साफ का यूज़ कर सकते हैं। ऑल्टरनेटिवली यूज़ करेंगे तो वो बहुत बेहतर रहेगा। और एक है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं, जिसका हम ब्लू कॉपर का नाम से भी जानते हैं या फिर ब्लाइटॉक्स के नाम से भी जानते हैं, वो भी आप ऑल्टरनेटिवली यूज़ कर सकते हैं। उसमें डायबिक की प्रॉब्लम जितनी गुलाब में आती है वो नहीं आएगी, पत्ते मुरझाएंगे नहीं, ये बहुत ज़रूरी बात। अब बात यह है कि कैसे यूज करें। जब भी कोई फंगिसाइड यूज करें, आज जो डोज में यानी कि दो ग्राम पर लीटर में यूज करें तो अगले हफ्ते आपको डोज जो है आधा कर देना, यानी कि एक ग्राम पर लीटर कर देना। उसके अगले हफ्ते जब यूज करेंगे आपका, उसका भी आधा कर देना, यानी आपको हाफ ग्राम पर लीटर कर देना, यानी कि डोज हर हफ्ते आधा आधा करते जाना है। जब चौथी बार आएगी फिर से आप दो ग्राम पर लीटर यूज कर सकते हैं। तो इस हिसाब से आपको डोजेज घटाने, ज़्यादा अगर आप डोज में दो ग्राम पर लीटर करके देते रहेंगे सेम डोज में, उससे क्या होगा, जो टहनियाँ जो है वो स्टिफ हो जाएगी, उसमें जो कलियाँ है वो कम आने लगेगी। इसलिए हम क्या करते हैं, अगर आप आधा डोज कर देंगे उसका भी इफेक्टिवनेस सेम रहता है। इसलिए आपको कहते हैं कि जब भी फंगिसाइड यूज़ करें ऑल्टरनेटिवली यूज़ करें, अलग-अलग टाइप का यूज़ करें, और जब भी यूज़ करें उसका जो डोज है अगले हफ्ते हाफ कर दे, चार हफ्ते बाद फिर सेम कर दे। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आए, पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें।